गुरुजी प्रणाम।
प्रणाम जी।
गुरुजी अंगुली कैसी है आपकी?
उंगली मेरे बहुत रिलीफ है, लेकिन अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है। बहुत रिलीफ होता जा रहा है धीरे धीरे ठीक होगी।
हम्म, तो जब तक आपकी अंगुली की पट्टी सबको दिखती है तो सबके सब लोग हर रोज़ आपकी अंगुली के बारे में मालूमात करते हैं, वो पूछते हैं, उनको फिक्र रहती है उस बात की कि गुरुजी की उंगली कब ठीक हो अच्छे से। अच्छा गुरुजी, प्रश्न शुरू करते हैं आज का।
हाँ करो जी, चलो
आ, ये छत्तीसगढ़ में एक गुरुजी ज़िला है राजनंदगांव, वहाँ से अंशुल जी हैं, अंशुल साव, तो इनका ये प्रश्न आया है।
हाँ हाँ ठीक है। हाँ
तो इन्होंने ये कहा है कि अभी कुछ दिनों के बाद चैत्र नवरात्र शुरू होने वाले हैं, तो इसके संदर्भ में ही इनका प्रश्न है।
हाँ हाँ दो दो अप्रैल के शुरू हो जाएँगे।
जी गुरुजी, तो इन्होंने ये कहा है कि दुर्गा सप्तशती के पाठ में कई जगह मंत्रों को जपने से पहले शाप मोचन का प्रावधान है, तो ये जो शाप मोचन का जो प्रावधान रहता है तो ये क्या रहता है, इसका क्या अर्थ है?
हाँ। दुर्गा सप्तशती जो है, ये महाशक्ति का ग्रंथ है, शाक्त धर्म का ग्रंथ है। और महाशक्ति जो है वो तो इतनी प्रबल है, इतनी प्रबल है महाशक्ति कि जब वो संहार पर आती है तो सारे दानवों का संहार करके उनका रक्त पी लेती है। तो महाशक्ति की साधना करना बड़ा मुश्किल है। इतनी बड़ी शक्ति को कौन धारण करेगा? तो उसमें ये होता है कि जितने भी मंत्र हैं उन सब की शक्ति को भगवान शंकर ने कील दिया है। ये कर दिया है कि किसी भी मंत्र का दुरुपयोग ना हो जाए। महाशक्ति तो इतनी महाशक्ति है कि ये अपनी आँखों की दृष्टि से ही आदमी को भस्म कर दे। अब इस शक्तियों का गलत प्रयोग अगर आदमी करने लगेगा तो सारे संसार में बिल्कुल दुराचार ही दुराचार फैल जाएगा। तो भगवान शंकर जो हैं, वैसे भी शिव का मतलब होता है कल्याणकारी, तो ये मंत्र कल्याणकारी रहें, दुरुपयोग ना हो इनका, इसलिए सबको कील दिया है। आप एक हज़ार बार भी इसे पढ़ोगे कोई असर नहीं होगा। आपने किताब पढ़ ली, मंत्र का कोई प्रभाव ही नहीं है। आपने एक हज़ार दो हज़ार रोज़ पढ़ रहे हैं कब, तो उसके लिए हमें उत्कीलन कराना पड़ता है। यानी ऐसे मंत्र जो भगवान शंकर ने जो कील रखे हैं, तो भगवान शंकर को प्रसन्न करके कहना पड़ा कि इन मंत्रों से अपना कीलक प्रभाव हटा लो ताकि मंत्र मेरे लिए प्रभावी हो जाए और वो शक्ति मेरे अंदर, मुझे वो शक्ति प्राप्त हो जाए। तो निष्कीलन करने के लिए हमें शाप विमोचन करना पड़ता है। मंत्र का कहीं से दुरुपयोग हो गया। फिर और एक बात यह है कि बीज मंत्र जो हैं, इसके अंदर कुछ तो मंत्र हैं, कुछ बीज मंत्र होते हैं, और बीज मंत्रों का उच्चारण अगर गलत हो जाए तो अपने को ही नाश कर देते हैं।
अंग, टंग, तंग, पंग, इन मंत्रों का बाहर उच्चारण भी होता, गोपनीय मंत्र है। तो इन मंत्रों में भी अगर हमारा उच्चारण ठीक नहीं है, वेद मंत्रों में तो कहा ही गया है, पतंजलि ने महाभाष्य में बहुत स्पष्ट रूप से कहा है कि वेद मंत्र की एक मात्रा भी गलत उच्चारण करने पर यजमान की आयु क्षीण हो जाती है। आपने एक पंडित को बुलाया, वृत्तासुर ने एक पंडित को बुलाया और वृत्तासुर ने उस पंडित को कहा कि मुझे ऐसा मंत्र जाप करना है, इंद्र मेरे हाथ से मारा जाए, इंद्र मेरे हाथ से मारा जाए, देवताओं का राजा मेरे हाथ से मारा जाए। वो जो पंडित थे वो उस मंत्र का जाप करने के लिए बैठ गए। एक जगह क्या था कि अनुदात वेद के मंत्र जो होते हैं उनमें जब उनका जाप करते हैं तो लोग ऊपर को हाथ उठाते हैं, आपने देखा होगा, कभी नीचे हाथ उठाते हैं, कभी यूँ करते हैं। तो जो उदात्त सुर हैं वो ऊपर को, वहाँ इस तरह की खड़ी लाइन लगी होगी वेद में मंत्र पर, तो खड़ी लाइन ये कि इस मंत्र को उदात्त बोलो, ओ, और अगर पड़ी लाइन हो तो धीरे धीरे बोलो। तो उदात्त सुर की जगह एक जगह उसने अनुदात्त सुर लगा दिया, और अनुदात्त सुर लगाने के बाद क्या हुआ कि मंत्र का प्रभाव हुआ, मैं इंद्र के हाथ से मारा जाऊं, मैं इंद्र के हाथ से मारा जाऊं। तो वृत्तासुर इंद्र के हाथ से मारे गए। तो इसलिए वेद मंत्र का उच्चारण करने से ज़रा सी भी अशुद्धि हो जाए तो यजमान का नाश हो जाता है। और ये जो देवी के महाशक्ति के मंत्र हैं तो इनसे भी ज़्यादा, ये वेद से भी ज़्यादा प्रबल हैं, क्योंकि महाशक्ति तो बड़े अति महाभयंकरा है ये तो। तो इस महाभयंकरा का मंत्र अगर गलत, एक भी बीज मंत्र अगर गलत पढ़ दिया तो यजमान वैसे ही नष्ट हो जाएगा।
जी।
तो इसलिए पहले शाप विमोचन करना पड़ता है, क्षमा याचना कि अगर मेरे से कोई मंत्र गलत उच्चारण हो गया हो तो ये करना कि उस मंत्र का मुझे फल ना मिले, लेकिन मेरे ऊपर उल्टा असर उसका ना हो। तो दोनों तरीके से साफ विमोचन, यानी मंत्र जो कील कील रखे हैं उन मंत्रों का निष्कीलन हो जाए तो मंत्र प्रभावित हो, और जब निष्कीलन हो जाएगा तभी मंत्र प्रभावी होगा, तभी फ़ायदा है जाप करने का, नहीं तो किताब पढ़ ली और जाप कर लिया उसमें कोई अंतर नहीं है। तो इसलिए निष्कीलन और साफ विमोचन बहुत ज़रूरी है। महाशक्ति की धारणा है, महाशक्ति को आसानी से धारण नहीं कर सकते हैं। अग्नि में इतनी महाशक्ति है, उसे हाथ से थोड़े उठाओगे, उस पर कोई ऐसी चीज़ लानी पड़ेगी कि मैंने अग्नि को उठाना है तो कोई चीज़ या तो ऐसी हो कोई संसार में होती हो जो हाथ पे मल लें, कोई ऐसी चीज़ जो उस पर तब अग्नि को उठाएंगे हम। तो इसलिए शाप विमोचन वो दोनों दृष्टि से कि मंत्र का गलत उच्चारण हो गया, बीज मंत्र का, तो उसका गलत उच्चारण हो गया हो तो मुझे क्षमा हो जाए, मुझे उसका प्रभाव जो है उल्टा ना पड़े, मेरा नाश ना करे वो।
उस मंत्र को गलत ये होगा कि भाई कैंसिल्ड, जैसे करते हैं कि गलत चीज़ लिख दी कि उसे कैंसिल कर दिया, तो वो मंत्र अगर गलत बीज मंत्र कोई गलत हो गया है तो हे महाशक्ति महाशक्ति के धारण करने वाले शिव, उसको कैंसिल कर देना, लेकिन उसका उल्टा असर मेरे पर ना हो। तो इसलिए शाप विमोचन बहुत ज़रूरी है सप्तशती का पाठ करना। महाशक्ति को आसानी से धारण नहीं कर सकते आप।
जी गुरु।